हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बना रहे हैं बहुत ही ज़्यादा tasty nashta, जिसे आप बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं, चाय के साथ ले सकते हैं, या अगर आपके यहाँ कोई गेस्ट आते हैं तो भी आप उनके लिए बना सकते हैं। सबको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक पैन ले लेंगे और उसे गर्म करेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे ऑयल। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच ऑयल लिया है। फिर हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और फिर इसमें डालेंगे सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल यहाँ पे एक चम्मच लिया है और इसमें थोड़ी सी हम हींग डाल देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे लगभग आधा ग्लास पानी और इसके बाद हम डालेंगे इसमें चिली फ्लेक्स। बारीक कटा हुआ हरा धनिया ले लिया है, इसे डाल देंगे और फिर हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाएंगे और जब पानी में उबाल आने लग जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे सूजी। तो सूजी यहाँ पे मैंने एक कप ली है, ये छोटा कप है, तो आप जितना बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप ले सकते हैं। फिर सूजी डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसे पकाएंगे। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखें और सूजी को इस तरह से चलाते हुए पका लें। फिर आप देखेंगे धीरे धीरे सूजी का पानी सूखने लग जाएगा। जब पानी पूरी तरह से सूख जाए, सूजी जब एकदम बढ़िया से पक जाएगी, जब सूख जाएगी, तब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और ऑफ़ करने के बाद इसे हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने ले लिए हैं आलू। तो ये छोटे आलू थे तो मैंने चार आलू लिए हैं, आप मीडियम साइज़ के दो आलू ले सकते हैं। और यहाँ पे ग्रेटर ले लिया है और ग्रेटर की हेल्प से हम आलू को इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो आलू को मैश भी कर सकते हैं। आलू एकदम बढ़िया से बारीक कर लेने हैं, ये देखिए। तो आप जब भी मैश करते हैं तो उसे एकदम बारीक कर लें, आलू के टुकड़े उसमें नहीं होने चाहिए। अब इसे हम साइड में रख देते हैं और यहाँ पे एक बोल ले लिया है, इसमें हम डाल देंगे सूजी जो हमने पका कर रखी थी और ये सूजी पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है, तो सूजी को एकदम से ठंडा कर लेना है। फिर इसमें हम डाल देंगे उबले हुए आलू। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने ले लिया है गेहूं का आटा। तो गेहूं का आटा एक कप है, ये बड़ा कप लिया है। और फिर इसके बाद हम डाल देंगे इसमें दो बड़े चम्मच चावल का आटा। फिर हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले नमक ले लिया है, नमक एक चम्मच डाला है, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। हल्दी डाल दिया है, लाल मिर्च का पाउडर डाला है। फिर यहाँ पे हम डाल देंगे जीरा का पाउडर। फिर यहाँ पे ले लिया है अमचूर का पाउडर और ले लिया है थोड़ा सा कसूरी मेथी। इसे हाथों से इस तरह से क्रश करें और फिर इसे डाल देंगे। कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है, तो आप इसे ज़रूर से ऐड करें। फिर सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और इसमें हम पानी ऐड नहीं करेंगे, बिना पानी के ही हमें डो तैयार करना है, क्योंकि आलू उबला हुआ था और सूजी भी हमारी पकी हुई है पहले से।
तो ये अगर इसमें आप पानी डालते हैं तो ये गीला हो जाएगा और फिर हमारा नाश्ता अच्छा नहीं बनेगा। तो इसके लिए हम पानी नहीं डालेंगे और इसे ऐसे ही गूंद लेंगे। और ये देखिए, अब हम ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल और फिर इसे अच्छी तरह से गूंद लेंगे। और आप देख सकते हैं कि हमारा डो जो है वो एकदम सॉफ्ट नहीं है और एकदम हार्ड भी नहीं है। तो इस तरह से हमें इसका डो तैयार कर लेना है। और ये देखिए, आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया से ये तैयार हो गया है। तो अब हम इसकी लोई बना लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम थोड़ी सी साफ़ सफाई कर लेंगे। और अब हमने ले लिया है अपना डो और इसे हम एक बार हाथों से फिर से इस तरह से कर लेंगे। अब इसे चाकू के हेल्प से हम दो पार्ट में कट करेंगे। इसके बाद एक पार्ट हम रख देंगे और फिर इसे हम हाथों से थोड़ा सा इस तरह से फैलाएंगे। फिर हमें चाकू की हेल्प से फिर से इसे कट करना है। इसे भी हम दो पार्ट में कट कर लेंगे। अब एक लोई ले लिया है और इसे अब हम बेलेंगे। और फ्रेंड्स, इसमें हम सूखा आटा नहीं लगाएंगे, बिना सूखा आटा लगाए ही हम इसे बनाएंगे। इसमें थोड़ा सा हम ऑयल लगा देंगे ताकि बेलते समय ये चिपके नहीं। अब इसे हम हल्के हाथों से बेलेंगे, बहुत ज़्यादा इसे प्रेस नहीं करना है। एकदम हल्के हल्के हाथों से आप बेलेंगे ना तो ये देखेंगे कि ये अच्छे से फैल जाएगा। ये देखिए, तो इसे हमें एकदम पतला या एकदम मोटा नहीं बेलना है। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है कटर। अगर आपके पास कटर नहीं है तो आप इस तरह की कटोरी ले सकते हैं, छोटी कटोरी है तो वो ले लीजिए, या अगर आपके पास छोटा ग्लास है तो आप ग्लास भी ले सकते हैं। और यहाँ पे मैं कटर की हेल्प से इसे काट रही हूँ और इस तरह से हम इसे काट लेंगे। ये देखिए, जैसे गोलगप्पा बनाते हैं ना, एकदम ऐसे ही इसे काट लिया है। तो कटर का साइज़ थोड़ा सा छोटा है, अगर आपके पास बड़े साइज़ का भी कटर है तो आप उससे भी कर सकते हैं। यहाँ पे ऑयल गरम कर लिया है। पहले हाई फ्लेम पे ऑयल को गर्म कर लेंगे और फिर इसे हम एक बार लो पे कर देंगे। और यहाँ पे देखिए ऑयल एकदम बढ़िया से हमारा गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें इसे फ्राई कर लेते हैं। एक बार आप इसे घर पे बना कर देखिए, बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। बच्चों से लेके बड़े तक सबको बहुत पसंद आएगा ये। और जब हम इसमें डालेंगे ना तो गैस की फ्लेम को हम लो पे कर देंगे और लो फ्लेम पे हमें इसे फ्राई करना है। लो फ्लेम पे करने से क्या होगा कि ये थोड़ा क्रिस्पी बनेगा और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर आप हाई या मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करते हैं तो ये उतना क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो इसलिए कोशिश करें कि इसे लो फ्लेम पे फ्राई करें। और आप देखेंगे ना एकदम बढ़िया से ये फूला फूला जैसे गोलगप्पा बनता है ना, उस तरह से ये बनेगा। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी कोई भी वीडियो आती है तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।
और भी बहुत सारी यमी और tasty रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। और ये देखिए हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। इसका कलर भी एकदम बढ़िया आया है, ये देखिए, और एकदम कुरकुरा बना है ये। तो इसे आप एक बार घर पे ज़रूर से ट्राई करिएगा। और वीडियो पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में ज़रूर से शेयर करिएगा। तो बने रहिए मेरे चैनल पे नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना बहुत ध्यान रखिएगा। Take care.